प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
11 नवंबर बृहस्पतिवार। पहला पाठ, प्रज्ञा ग्रंथ, अध्याय सात, पद संख्या बाईस, अध्याय आठ, पद संख्या एक। प्रज्ञा में एक आत्मा विद्यमान है जो विवेकशील, पवित्र, अद्वितीय, बहुविध, सूक्ष्म, गतिमय, शुद्ध, निष्कलंक, स्वच्छ, दुखातीत, हितकारी, तत्पर, अदम्य, उपकारी, जनहितैषी, सुदृढ़, विश्वसनीय, प्रशांत, सर्वशक्तिमान और सर्वनिरीक्षक है और सभी विवेकशील, शुद्ध तथा सूक्ष्म जीवात्माओं में व्याप्त है, क्योंकि प्रज्ञा किसी भी गति से अधिक गतिशील है। वह इतनी परिशुद्ध है कि वह सब कुछ में प्रवेश कर जाती और व्याप्त रहती है। वह ईश्वर की शक्ति का प्रस्रव है, सर्वशक्तिमान की महिमा की परिशुद्ध प्रदीप्ति है। इसलिए कोई अशुद्धता उसमें प्रवेश नहीं कर पाती। वह शाश्वत ज्योति का प्रतिबिंब है। ईश्वर की सक्रियता का परिशुद्ध दर्पण और उसकी भलाई का प्रतिरूप है। वह अकेले होते हुए भी सब कुछ कर सकती है। वह अपरिवर्तनीय होते हुए भी सब कुछ को नवीन बनाती रहती है। वह पीढ़ी दर पीढ़ी पवित्र जीवात्माओं में प्रवेश कर उन्हें ईश्वर के मित्र और नबी बनाती है।
क्योंकि ईश्वर केवल उसी को प्यार करता है जो प्रज्ञा के साथ निवास करता है। प्रज्ञा सूर्य से भी रमणीय है, सभी नक्षत्रों से श्रेष्ठ है और प्रकाश से भी बढ़कर है, क्योंकि प्रकाश रात्रि के सामने दूर हो जाता है, किंतु प्रज्ञा पर दुष्टता का वश नहीं चलता। प्रज्ञा की शक्ति पृथ्वी के एक छोर से दूसरे छोर तक सक्रिय है और वह सुचारू रूप से विश्व का संचालन करती है। यह प्रभु की वाणी है।
संत लूकस के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय सत्रह पद संख्या बीस से पच्चीस तक। जब फरीसियों ने उनसे पूछा कि ईश्वर का राज्य कब आएगा, तो यीशु ने उन्हें उत्तर दिया, ईश्वर का राज्य प्रकट रूप से नहीं आता। लोग नहीं कह सकेंगे देखो वह यहाँ है अथवा देखो वह वहाँ है, क्योंकि ईश्वर का राज्य तुम्हारे ही बीच है। यीशु ने अपने शिष्यों से कहा, ऐसा समय आएगा जब तुम मानव पुत्र को एक दिन भी देखना चाहोगे, किंतु उसे नहीं देख पाओगे। लोग तुमसे कहेंगे, देखो वह यहाँ है अथवा देखो वह वहाँ है, तो तुम उधर नहीं जाना, उनके पीछे नहीं दौड़ना। क्योंकि जैसे बिजली आकाश के एक छोर से निकलकर दूसरे छोर तक चमकती है, वैसे ही मानव पुत्र अपने दिन प्रकट होगा। परंतु पहले उसे बहुत दुख सहना और इस पीढ़ी द्वारा ठुकराया जाना है। यह प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। भाई और बहनों, आज का प्रथम पाठ प्रज्ञा ग्रंथ से था। आज के प्रथम पाठ में हम प्रज्ञा की श्लाघा, उनकी प्रशंसा, उनके बारे में बहुत सुनते हैं। यूनानी दर्शन शास्त्र का यहूदी इस धर्म ग्रंथ के लेख पर इतना जाता था, इसने, इसने यूनानी जो विचारधारा है उसको अपनाया, अपनाया और हमारे सामने प्रज्ञा का एक विवरण देते हैं। यहूदी लेखक ईश्वर के प्रज्ञा की प्रशंसा करते हैं। यूनानी दर्शन में ईश्वर का अनादि शब्द लोगोस हर चीज में विद्यमान है। लोगों के लोगोस की उपस्थिति के कारण ही हर चीज अस्तित्व में आता है। उसी तरह प्रज्ञा, इसकी उपस्थिति से हर चीज में हम व्यवस्था सामंजस्य देखते हैं। विश्व में भी हम ये सामंजस्य व्यवस्था देखते हैं। और इस कारण यूनानी दर्शन शास्त्र में प्रज्ञा का बहुत, सोफिया का बहुत बड़ा स्थान है। और इसको पवित्र बाइबल में लेखक हमें ईश्वर के प्रज्ञा के बारे में जानकारी देते हैं। सूक्ति ग्रंथ अध्याय आठ में प्रशंसा की, प्रज्ञा की प्रशंसा, उनकी आत्मश्लाघा एवं श्रोताओं को प्रज्ञा के अनुभव पाने और प्रज्ञा की ओर आने, प्रज्ञा को आत्मसात करने की निमंत्रण दिया जाता है। इस प्रज्ञा संबंधी परामर्शों को भूल नहीं कर सकते और इस वजह से पवित्र बाइबल में जैसे जोगन अपने सुसमाचार के शुरू में करते हैं कि आदि में शब्द था, शब्द ईश्वर के साथ था, शब्द ईश्वर था, इसी तरह ईश्वर के प्रज्ञा को भी एक ह्यूमन फेस देकर, एक प्रकार के एक व्यक्तित्व देकर आज के पाठ में हमने सुना है। प्रज्ञा की उत्पत्ति ईश्वर के साथ मानी जाती है। जब ईश्वर है तभी प्रज्ञा भी है, ईश्वर के साथ उनका उत्पत्ति हुआ। इस कारण हमारे इस शास्त्र के लोग प्रज्ञा को प्रभु यीशु के रूप में मानने लगा। संत योहन के सुसमाचार में हम पढ़ते हैं कि आदि में प्रज्ञा, आदि में शब्द था, शब्द ईश्वर के साथ। इसको बदले हम कह सकते हैं आदि में प्रज्ञा थी और प्रज्ञा ईश्वर के साथ थी और प्रज्ञा ईश्वर थी। आज के पाठ में हम प्रज्ञाओं के इक्कीस गुण सुने हैं। प्रथम पाठ में हमने प्रज्ञा के इक्कीस गुण सुने हैं और ये गुणों को तीन तीन सेट में हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। इसका अर्थ है, गहरा अर्थ है कि ये सात नंबर यहूदियों के लिए पूर्णता का प्रतीक है और तीन नंबर यहूदियों के लिए ईश्वरीयता का प्रतीक है। तो ये ईश्वरीय गुण होने के कारण उनको ऐसा तीन तीन सेट में हमारे सामने रखा है। प्रज्ञा सभी विवेकशील, शुद्ध तथा सूक्ष्म जीवात्माओं से व्याप्त है। प्रज्ञा की ओर और कुछ विशेषताएं भी दिया गया है। उनमें से एक है कि ये ईश्वर का ईश्वर का प्राण वायु जैसा है और ईश्वर की महिमा प्रकट करने वाली है। जैसे जो उनका सुसमाचार अध्याय तीन पद संख्या आठ में हम पढ़ते हैं, प्रभु यीशु ने निकोदेमुस से कहा था कि पवन जहाँ जिधर जाना चाहता है उधर जाता है और उसकी आवाज़ सुनते हैं, किंतु ये नहीं जानते हैं कि किधर से आता है और किधर जाता है। जो आत्मा से जन्मा है वह ऐसा ही है। आत्मा और पवन, पवन माने वायु, हवा, इन दोनों के लिए एक ही शब्द इस्तेमाल किया गया था। और इसके अनुसार कहते हैं आत्मा से प्रेरित व्यक्ति भी हवा जैसे ही है और हर प्रकार के बंधन से वो मुक्त है, इसलिए इसका किया गया। हम पढ़ते हैं कि बाइबल में और हम पढ़ते हैं कि प्रेरितों का कार्यकलाप अध्याय दो पद संख्या दो से हम पढ़ते हैं, पंतकुस्त का दिन जब पवित्र आत्मा आया, न्यूमा पवित्र आत्मा प्रेरितों पर उतरे हवा के रूप में, बहुत भयंकर हवा, वायु जो आवाज सुनाई दिया, जहां प्रेरित एक साथ बैठे थे, आत्मा का अभिषेक उनको इस प्रचंड वायु के रूप में प्राप्त हुआ था। इसी तरह हम देखते हैं जब प्रभु यीशु क्रूस पर मरते हैं, यूहन्ना का सुसमाचार अध्याय उन्नीस पद संख्या तीस में हम पढ़ते हैं, यीशु ने अपनी आत्मा पिता के पावन हाथ में सौंप दिया। तो यीशु ने अपनी आत्मा को दे दिया। यह पंतकुस्ता क्रूस से ही शुरू है। पवित्र आत्मा का अभिषेक वहाँ से शुरू है। माने यीशु ही हमें आत्मा प्रदान करने वाला है, प्रज्ञा करना प्रदान करने वाला है। आ इसलिए हम प्रज्ञा के बारे में ये सुनेंगे। नया व्यवस्था में प्रज्ञा करते प्रभु यीशु, यीशु की उपस्थिति। आज के पाठ में पद संख्या पच्चीस और छब्बीस में हम पढ़ते हैं, कहते हैं कि प्रज्ञा किसी भी गति से अधिक गतिशील है। प्रज्ञा इतनी परिशुद्ध है, वो सब कुछ में प्रवेश कर जाती है, व्याप्त है, और इस कारण सब कुछ अस्तित्व में है। वह ईश्वर की शक्ति का प्रसव है, शक्ति का वो स्रोत है, शक्तिमान की महिमा और परिशुद्धि प्रदीप्ति है, इसलिए कोई अशुद्धता उसमें प्रवेश नहीं कर सकती। ये प्रज्ञा पवित्र रहती है, इसलिए कहते हैं। और पुराने व्यवस्थान में ईश्वर के लिए जो ज्योति दीप्ति के बारे में इधर का ईश्वर के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता था। ज्योति प्रदीप्ति, ये ईश्वर के उपस्थिति का चिन्ह के रूप में माना जाता है। जैसे हम पढ़ते हैं निर्गमन ग्रंथ अध्याय तीन में पद संख्या दो में पढ़ते हैं, मूसा ने जलती हुई झाड़ी में ईश्वर का दर्शन पाया था। तो ज्योति ईश्वर की उपस्थिति का चिन्ह है। निर्गमन ग्रंथ अध्याय तेरह पद संख्या इक्कीस में पढ़ते हैं, ईश्वर यहूदियों के साथ आया था। जल मैंने एक रात में प्रकाश देने वाले अग्नि स्तंभ के रूप में, हाँ दिन में बादल के रूप में ईश्वर की उपस्थिति हुआ था। तो अग्नि ईश्वर के उपस्थिति का एक चिन्ह था, परंतु नया व्यवस्था में कहते हैं ईश्वर ज्योति है। जोगन कहते हैं ईश्वर ज्योति है और उसमें कोई अंधकार नहीं। जोगन का पहला पत्र अध्याय एक पद संख्या पाँच में जोगन कहते हैं ईश्वर ज्योति है और उसमें कोई अंधकार नहीं। प्रभु यीशु ने स्वयं कहा मैं संसार की ज्योति हूँ। जोहन का सुसमाचार अध्याय आठ पद संख्या बारह में प्रभु यीशु ने शिष्यों से कहा, लोगों से कहा, यहूदियों से कहा, मैं ज्योति हूँ, संसार की ज्योति मैं हूँ। जो मेरा अनुसरण करता है वो अंधकार में नहीं बढ़ता और उसे जीवन की ज्योति प्राप्त होगी। तब प्रज्ञा ईश्वर का एक ईश, ईश, ईश्वर का एक गुण है और ये हमारे लिए ज्योति के रूप में उपस्थित है और ये प्रतिबिंबित है। ईश्वर की सक्रियता का परिशुद्धि दर्पण और उसकी भलाई का प्रतिरूप है। सच्ची प्रज्ञा में ईश्वर के संपर्क में लाती है और उनकी शक्ति और उनके प्रेम का अनुभव कराती है। इसलिए कहते हैं बुद्धिमान लोग प्रभु की प्रज्ञा से आवश्यक थे। पवित्र आत्मा का वरदान में से एक प्रज्ञा, वो वरदान है। प्रज्ञा की विशेषता और उनकी उदात्तता उसे अद्वितीय बनाता है। आज का पाठ बताते हैं यदि भी वो अकेली होती है तो भी सब कुछ कर सकती है, यदि भी वो अपरिवर्तनीय है तो भी वो संसार को बदल सकती है। तो इसी रूप अपरिवर्तनीय होते हुए भी जो प्रज्ञा सबको परिवर्तित कर देती है। प्रभु प्रज्ञा अपनी अंतर्दृष्टि और अनंत रचनात्मकता के द्वारा दुनिया को बदल देती है। तो प्रज्ञा एक प्रकार की ईश्वरीय शक्ति के रूप में हमारे सामने आज का पाठ दिया है। अब प्रज्ञा की प्राप्ति करना ये वरदान है।
सोलोमन से ईश्वर ने पूछा, तुम जो चाहे हम दे देंगे। तुम नया अभिषिक्त राजा के रूप में सोलोमन ने अधिकार दिया था। सोलोमन ने प्रभु से पूछा, प्रभु मुझे प्रज्ञा दीजिए। इसलिए सोलोमन के बारे में कहा जाता है कि वो सबसे प्रज्ञावान शासक रहे थे। तो पवित्र आत्मा का अभिषेक से हमें प्रज्ञा होती है। प्रज्ञा की प्राप्ति करना सबसे बड़ी वरदान है। प्रज्ञा के कारण ही संसार में, सृष्टि में हम सामंजस्य देखते हैं, व्यवस्था देखते हैं। सूर्य हर दिन समय पर उगता है, समय पर अस्तमित हो जाता है, समय के अनुसार सब कुछ चलता है। इसलिए ये सब प्रज्ञा के कारण कहा जाता है। तो प्रज्ञा आज के पाठ में रहता है, यदि भी प्रकाश रात को समाप्त हो जाता है, प्रकाश पर रात अधिकार ले देता है, परंतु प्रज्ञा पर कोई भी अधिकार नहीं कर सकता। वो प्रज्ञा है ईश्वर की प्रज्ञा, ईश्वर का ज्ञान, ईश्वर की बुद्धिमत्ता जो हमारे बीच प्रभु यीशु के रूप में उपलब्ध हुआ था। आज के दूसरे पाठ में हम एक और विशेष बात सुनते हैं। यीशु और शास्त्री फरीसियों के साथ संवाद चल रहा है और यीशु का मुख्य संदेश था, ईश्वर का राज निकट है। ईश्वर का राज यीशु का संदेश का सारांश है। और प्रभु यीशु ने ईश्वर के राज के बारे में कई दृष्टांतों के द्वारा लोगों को समझाया। ईश्वर का राज कमीर के बराबर है। ईश्वर का राज खेत में छिपे हुए मोती के खजाने के रूप में, सबसे महंग महंगी मोती के रूप में, कई प्रकार का दृष्टांत के द्वारा प्रभु यीशु ने लोगों को ईश्वर के बारे में समझाया। यहूदी सोच रहे थे कि ईश्वर का राज अचानक आएंगे, चिन्ह और चमत्कार के रूप में प्रकट हो जाएंगे और अपने धार्मिक ग्रंथों के आधार पर वे अनुमान कर सकते हैं कि ईश्वर का राज कब आएगा। यहूदी सोच रहे हैं कि ईश्वर का राज के मुक्तिदाता आएंगे, वो तो राष्ट्रीय एक नेता के रूप में आता है। यहूदियों के लिए मुक्तिदाता मूसा जैसे एक व्यक्ति है जो यहूदियों को रोमियों की गुलामी से मुक्त करेंगे और रोमियों को निकाल देंगे और यहूदियों का शासन पूरे दुनिया में फैलाएंगे। सिकंदर जैसा सम्राट, इसकी वो लोग प्रतीक्षा कर रहे थे। तब यीशु उनके पास आते हैं और ईश्वर के राज के बारे में बताते हैं, तो वे लोग पूछते हैं ईश्वर का राज कब आएगा? यीशु ने कहा ईश्वर का राज तुम्हारे बीच है। ईश्वर का राज पाने के लिए एक ही रास्ता है, पश्चाताप। इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं पश्चाताप करो, ईश्वर का राज निकट है। ईश्वर का राज जीवन का परिवर्तन से होता है।
जीवन का परिवर्तन करने से हमारे, हमारा जो पत्थर का दिल है वो मुलायम हो जाएगा। पत्थर का दिल करुणा, प्रेम, भाईचारे से भर जाएगा। समाज बदल जाएगा। ईश्वर का राज वही है। इस दुनिया में ईश्वर का राज का अर्थ है कि इंसान भाईचारे से प्रेरित होकर एक साथ मिलजुल कर जीवन बिताए। ईश्वर का राज्य के परिभाषा यही होता है, व्यक्तियों को परिवर्तन करना, जीवन को परिवर्तित करना और ईश्वर के, ईश्वर की आज्ञाओं के अनुसार जीना। जैसे प्रभु यीशु ने हमें सिखाया, ये हमारे पिता के तेरा इच्छा पूरी हो, तेरा राज्य आवे। इसका अर्थ ये कि जब तक हम ईश्वर की इच्छा पूरी करने के लिए कोशिश करेंगे और अपने जीवन को समर्पित करेंगे, वहाँ पर ईश्वर का राज्य प्राप्त हो जाता है। व्यक्ति और समाज में ईश्वर का राज आना ये हमारा भी कामना है। हम प्रयत्न करें परिवर्तन करने का, जीवन को परिवर्तित करने। प्रभु ने कई दृष्टांतों के द्वारा इसको समझाया। हमारे जीवन, इस संसार के जीवन का अंत होगा, इसलिए हम सतर्क रहे, हम विश्वास का जीवन जिए। हर व्यक्ति अपने दिल को, अपने जीवन को परिवर्तित करके ईश्वर के राज्य की खोज करे। जैसे विधि विवरण ग्रंथ अध्याय छः पद संख्या चार पाँच में हम पढ़ते हैं, अपने ईश्वर को अपने पूरे हृदय से, अपनी पूरी शक्ति से, पूरी आत्मा से पूरी प्यार करो। और अपने पड़ोसी को, जैसे प्रभु ने यीशु ने भी ग्रंथ से कहा, अपने पड़ोसी को अपने समान प्यार करो। वहाँ पर ईश्वर का राज्य शुरू है। हमारा परिवार में, हमारे व्यक्तिगत जीवन में और हमारे परिवार में ईश्वर का राज्य शुरू करे, ये हम हर एक की जिम्मेदारी है। आइए हम प्रार्थना करें। हे प्रभु, हमें ये प्रज्ञा दे जिनकी खोज हमारे ऋषि मुनियों ने किया था, वो लोग कह रहे थे, हमें हे प्रभु प्रज्ञा दे, ज्ञान दे, जिसके द्वारा दे में हम तुझे जाने। ये प्रज्ञा वही है प्रभु जिसके द्वारा हम और तेरे बीच रिश्ता बनता है। ये प्रज्ञा हमें एक दूसरे से जोड़ देता है। ये प्रज्ञा हमें संसार के निसारता को दर्शाता है और ये प्रज्ञा हमें आनंद जीवन की खोज में लगा देता है। ये प्रभु, हम तुझसे धन्यवाद देते हैं, तूने हमें बुलाया है, हमें ईश्वर के राज्य के भागीदार बनने के लिए प्रभु यीशु ने बुलाया। वो निमंत्रण हम स्वीकार करें, हमारे जीवन को परिवर्तित करके हम ईश्वर के राज्य के योग्य बन जाए। ये प्रार्थना हम करते हैं हमारे प्रभु क्रिस्त के द्वारा, आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।